RIMS प्रबंधन की किरकिरी के बाद अब चारा घोटाला के डोरंडा कोषागार मामले में दोषी करार आर जे डी सुप्रीमो Lalu Yadav से मुलाकात करने वालों के लिए दिन तय कर दिया गया है। अब हफ्ते में महज एक दिन यानी शनिवार को ही Lalu Yadav के समर्थक उनसे मुलाकात कर पाएंगे और केवल तीन लोगों को ही उनसे मुलाकात करने की छूट होगी। दरअसल कुछ दिन पहले RIMS के पेइंग वार्ड में इलाज करा रहे Lalu Yadav के कमरे का एक वीडियो वायरल हुआ था, जिसमें यह देखा जा रहा था कि उनके कमरे में कई लोग जमा है। इस वीडियो को देखने के बाद RIMS प्रबंधन की काफी किरकिरी हुई थी और इसी बात को लेकर अब Lalu Yadav के मुलाकातियों के दिन को तय कर दिया गया है और अब लालू प्रसाद यादव से मुलाकात का दिन शनिवार तय किया गया है। और Live चैट पर हमारी सहयोगी रुचि शर्मा हमारे साथ जुड़ चुकी हैं पूरी अपडेट के साथ। रुचि, आर जे डी सुप्रीमो से मिलने का समय जो है वो मुकर्रर कर दिया गया है। अब सिर्फ शनिवार के दिन तीन लोग ही लालू प्रसाद यादव से मुलाकात करेंगे, तो कह सकते हैं कि Lalu Yadav को सजा से सजा सुनाने से पहले ही कहीं ना कहीं उनके समर्थकों में मायूसी की यह खबर है।
जी बिल्कुल। और वसी, ये पहले से भी सवाल उठ रहे थे कि कौन सा वह दिन होगा जिस दिन Lalu Yadav के जो प्रशंसक है वो पेइंग वार्ड में मिलने आ सकेंगे, लेकिन जब तक दिन तय नहीं हुआ था तब तक जो देखे जा रहे थे, जो बड़े से लेकर छोटे कार्यकर्ता थे वो वहां पेइंग वार्ड के बाहर पहुंच रहे थे। और जो भी कहे तो jharkhand प्रदेश में कमेटी भंग थी और कमेटी बनने के लिए भी कह सकते हैं कमेटी में एक जगह बनाने के लिए भी यहाँ के जो राजद के नेता हैं वो वहां पर हाजिरी लगाने पहुंच रहे थे और पेइंग वार्ड में एक तरह से कहें तो दरबार लगा रहे थे। अब जो है सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ और वीडियो के साथ साथ एक फोटो भी वायरल हुए थे जिसमें कि jharkhand के राजद के प्रदेश अध्यक्ष, जो कि पूर्व में प्रदेश अध्यक्ष थे और युवा मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष, वो देखे गए थे। और उसके बाद कहें तो ये वीडियो और फोटो काफी तेजी से वायरल हुई, जिसके बाद जेल प्रशा जेल और RIMS प्रबंधन की भारी किरकिरी हुई और उस किरकिरी के बाद कहीं ना कहीं वो लोग अलर्ट मोड पर आए और अब जो है वर्तमान में दिन तय कर दिए गए हैं। सप्ताह में एक शनिवार का दिन रहेगा जिसमें कि मात्र सिर्फ तीन तीन लोग ही मिलने आ सकेंगे, जो कि Lalu Yadav की सहमति से वो वही व्यक्ति होंगे जिनसे Lalu Yadav मिलना चाहेंगे। तो कुल मिलाकर तीन लोग होंगे जो अंदर प्रवेश करने की उनकी अनुमति होगी और वो वहां पर मिल पाएंगे। तो अब जो है राजद के कार्यकर्ताओं के लिए मायूसी भरी खबर है, क्योंकि अब जो है वो बाहर से ही सिर्फ Lalu Yadav को देख पाएंगे, विंडो साइड से देख सकेंगे, तो मिल नहीं पाएंगे।
बिल्कुल जी जी
तो कह सकते हैं कि कहीं ना।
बिल्कुल मिल नहीं पाएंगे और एक कह सकते हैं कि मायूसी हो गई है समर्थकों में, क्योंकि फेहरिस्त काफी ज्यादा लंबी होती है और लालू प्रसाद यादव के जो समर्थक है उनमें कहीं ना कहीं जो उनकी हालचाल जानने के लिए उत्सुकता नजर आती है और इसी कारण है कि उनसे मिलने वालों की जो लिस्ट है वो काफी लंबी होती है। लेकिन इसका डिसीजन लालू प्रसाद यादव ही करेंगे कि वो तीन लोग कौन है जो उनसे मुलाकात कर सकते हैं। चलिए रुचि, बहुत बहुत शुक्रिया तमाम बातचीत के लिए।